Hello everyone, in this video we will discuss language planning, जो कि आपके M E G 4 unit number 8 block 31 का टॉपिक है। और इसमें हम डिस्कस करेंगे इसके मीनिंग को, इसके डेफिनेशन को and types of language planning, कितने टाइप्स की होती हैं और प्रैक्टिकल कंसिडरेशन को भी शॉर्ट में देखेंगे। तो जब बात होती है लैंग्वेज प्लानिंग की तो उससे पहले आप सबको लैंग्वेज से आप सब फैमिलियर हैं। सो कोई भी लैंग्वेज जो है उसको एक प्लान करके ऑर्गेनाइज फॉर्म में लाया जाता है। जैसे कि सॉसर ने भी कहा था कि जो लैंग्वेज है वो स्ट्रक्चर पे बेस है, वो स्ट्रक्चर टू स्ट्रक्चर काम करती है, स्टेप बाय स्टेप काम करती है हमारी लैंग्वेज। और लैंग्वेज कुछ भी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे लैंग्वेज प्लानिंग की बात हो रही है तो English में पढ़ रहे हैं तो हम English की लैंग्वेज प्लानिंग की बात कर रहे हैं। यहाँ पे कोई भी लैंग्वेज जिसको प्लान किया जाता है सिस्टमेटिक तरीके से उसकी बात हो रही है। सो, अगर लैंग्वेज प्लानिंग को हम डिफाइन करें, so language planning can be defined as deliberated efforts in influence the function, structure और एक्विजिशन ऑफ अ लैंग्वेज और वैरायटी। तो किसी भी लैंग्वेज की वैरायटी, लैंग्वेज या वैरायटी क्यों बोला है, क्योंकि लैंग्वेज और वैरायटी, वैरायटी को ही लैंग्वेज बोलते हैं और ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। इसके जो इसका फंक्शन होता है और जो इसका स्ट्रक्चर होता है जिसको हम एक्वायर करते हैं अपने नेटिव से, अपने सराउंडिंग से, इसी को जब हम प्लान करते हैं कि किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर होगा, इसका फंक्शन होगा, तो वही हो जाता है हमारा लैंग्वेज प्लानिंग। अगर हम इसके मीनिंग की बात करें, planning refers to deliberate achievement of something is an organized and controlled manner by using resources in an effective way. जब हम अपनी लैंग्वेज को, अपनी अचीवमेंट्स को ऑर्गेनाइज तरीके से, प्रॉपर तरीके से और कंट्रोल मैनर में यूज़ करते हैं तो वो हो जाता है हमारा लैंग्वेज प्लानिंग। अब यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्यों बोला है और कंट्रोल्ड मैनर क्यों बोला है? जब कोई भी लैंग्वेज होती है उसको, उसका एक स्ट्रक्चर होता है। अगर हम उसके स्ट्रक्चर के बिना, उसके मीनिंग के बिना, उसके फंक्शन के बिना उसको यूज़ करते हैं, और कंट्रोल मैनर का मतलब है कि जो लैंग्वेज है उसका एक पैटर्न होता है, उसका एक तरीका होता है, चाहे वो कोई भी लैंग्वेज हो, हिंदी हो, English हो, कोई भी लैंग्वेज हो, उसका एक तरीका होता है। अब अगर यहाँ पे हम ग्रामेटिकली रूल्स को देखें तो English में कुछ रूल्स बने हुए हैं, जैसे कि अगर आपका प्रेजेंट टेंस चलेगा तो वहाँ पे जो हमारी हेल्पिंग वर्ब होगी इसके साथ क्या यूज़ होगा या इज़ एम आर का यूज़ कब होगा, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, फिक्स्ड होती हैं, वो एक मैनर में यूज़ करना होता है। अब कंट्रोल मैनर का यूज़ करने का मतलब क्या है कि अगर मैं प्रेजेंट की बात कर रही हूँ सो मुझे प्रेजेंट टेंस का ही यूज़ करना होगा, तो वो इसका क्या है, कंट्रोल मैनर है। ये सिर्फ एक एग्जांपल है, कंट्रोल मैनर को आप और भी दूसरे तरीक़ों से डिफाइन कर सकते हैं। तो जब हम इन सारी चीज़ों को एक इफ़ेक्टिव वे से प्रोड्यूस करते हैं, बोलते हैं, तो वो हो जाता है हमारा लैंग्वेज प्लानिंग।
Language planning mean a general context. In simple words, we can say that language refers to deliberate achievements of something and organized. कोई भी चीज़ जब organized हो। अब हम बात करते हैं इसकी कुछ डेफिनेशंस के बारे में, because ये जो लैंग्वेज प्लानिंग का क्वेश्चन है ये आता है और इसका क्वेश्चन जैसे कि ये 2019 में पूछा गया था कि what is language planning और इसकी लिमिटेशन, लिमिटेशंस बताइए। सो, जब भी लैंग्वेज प्लानिंग की बात करेंगे तो उसके मीनिंग और डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे दो ही चीज़ें पूछी गई हैं, या तो उसका मीनिंग या फिर उसकी लिमिटेशन। तो डेफिनेशन एक दो इंपॉर्टेंट है वो कर लेते हैं। The development of policies और program design to direct और change language use as thought, the step establishment of an official language, the standardization और मॉडर्नाइजेशन ऑफ ए लैंग्वेज, इसी को बोलते हैं लैंग्वेज प्लानिंग। और लैंग्वेज प्लानिंग में हम क्या करते हैं, जब कोई भी चीज़ हम रीप्लान करते हैं या प्लान करते हैं तो उसके अंदर क्या करते हैं, कुछ चेंज करते हैं। तो जैसे चेंज लैंग्वेज, कुछ वर्ड्स को चेंज कर दिया, कुछ सेंटेंसेस को चेंज कर दिया, उसमें कोई नई चीज़ें ऐड कर दी। और establishment of an official language, official language का को स्टेबल करना। ऑफिशियल लैंग्वेज का मीनिंग क्या है कि अगर कोई ऑफिस है उसकी कोई भी लैंग्वेज है तो वो हो जाती है हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज, जो हमारे पेपर वर्क में यूज़ होती है, we called it official language. The standardization, standardization का मतलब है मीन्स कि उसमें रूल्स को, ग्रामर को और नॉर्म्स को एक साथ असेंबल कर दिया गया है, तो वो हो जाती है हमारी स्टैंडर्ड लैंग्वेज। मॉडर्नाइजेशन का मतलब है कि टाइम टाइम के बाद, जो ये उस वर्ड है इसका मॉडर्नाइजेशन, इसका मीनिंग है टाइम टाइम पे जो चेंजेस आते हैं सोसाइटी में, उन चेंजेस को लेके कुछ नए वर्ड्स आते हैं और उन नए वर्ड्स को हमें अपने लैंग्वेज में प्लान करना होता है। सो ये इसकी कंप्लीट डेफिनेशन हो गई। नेक्स्ट डेफिनेशन है हमारा, हमारी the numerous attempt that have been made to change particular variety of a language. Particular variety में कोई भी चेंज करना, वैरायटी यहाँ पे लैंग्वेज की बात हो रही है, और पर्टिकुलर लैंग्वेज या तो उसकी किसी वैरायटी में चेंज करना या फिर किसी लैंग्वेज को ही चेंज करना, और some aspect of how either of these functions in society, या फिर उसके फंक्शन को चेंज करना, उसके फंक्शन को चेंज करके रीप्लान करना। फंक्शन मीनिंग जो उसका वर्क है सोसाइटी में वो कैसे यूज़ की जा रही है। Such changes are usually described as instances of language planning. और ये दी है हमें रोनाल्ड ने, इस डेफिनेशन को इसे हमें दिया है।
अब एक इसकी लास्ट डेफिनेशन है, वो है the term language planning refers to the organised pursuit of solution of language problem typically at the national level. और ये डेफिनेशन दी है हमें फिशमैन ने। We have covered three definitions. आप इसमें से कोई भी दो या एक भी याद कर लेंगे तो भी काफ़ी है, क्योंकि एक डेफिनेशन और आप उसका एक कंक्लूजन और अपना एक अलग से मीनिंग प्रोड्यूस करना परफेक्ट रहेगा इस आंसर के लिए। अब हम बात करते हैं ये जो लैंग्वेज प्लानिंग है इसकी क्या fields होती है। बेसिकली ये टू fields पे वर्क करता है, दो fields होती हैं इसकी, एक है प्रैक्टिकल और दूसरा है थियोरेटिकल। सो, इसमें ज़्यादा समझाने का कुछ नहीं है। प्रैक्टिकल क्या होता है, जब आप फेस टू फेस कम्युनिकेट करते हैं, डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, this is your practical. जो भी चीज़, जो भी लैंग्वेज आपकी रिटर्न फॉर्म में नहीं है वो सब क्या है, प्रैक्टिकल है। लाइक like, अगर प्रेजेंटली मैं लिख नहीं रही हूँ, सिर्फ ओरली एक्सप्लेन कर रही हूँ, तो ये भी क्या है, एक प्रैक्टिकल वे है लैंग्वेज प्लानिंग का या लैंग्वेज का। तो लैंग्वेज प्लानिंग भी दो तरीक़ों से होती है, एक प्रैक्टिकल होती है और एक थियोरेटिकल होती है। अब प्रैक्टिकल कैसे, जैसे कि लैंग्वेज को प्लान किया और लैंग्वेज में कोई चीज़ें चेंज की गई, जैसे किसी भी शब्द को बोलने का तरीका चेंज किया गया, और वो प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए पहले हम लिखते थे poem, P O E M, इसको हम पोएम रीड करते थे English में, लेकिन अब जो इसका प्रोनाउंसिएशन है वो चेंज हो गया, अब ये पोम हो गया है। लिखते हम इसे पोएम ही है, लेकिन हम इसको रीड, जो इसका एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो पोम है। तो ये क्या है, ये प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ लोगों ने इसको अडेप्ट किया है, कुछ ने नहीं किया। प्रैक्टिकली मतलब जब लोग बोलने लगे इसको, इस चेंज को, इस प्लानिंग को। और थियोरेटिकल मीनिंग है कि जब कोई भी लैंग्वेज जिसमें प्लानिंग की गई, जिसको चेंज किया गया, जिसके स्ट्रक्चर या फॉर्मेट में कुछ चेंजेस किए गए या उसको प्लान किया गया और वो रिटन फॉर्म में आ गई, थियोरेटिकल आ गई, जिसे हम पढ़ सकते हैं, जिसे हम लिख सकते हैं, तो वो हो गया हमारा the theoretical. So I hope मैंने fields ऑफ लैंग्वेज जो इसकी प्लानिंग की है वो डिस्कस कर दी है। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। Practical means related to day to day life, related to communication in a practical way, और थियोरेटिकल मतलब जहाँ पे लिखने की बात आ गई, जहाँ पे पढ़ने की बात आ गई, वो हो गया आपका थियोरेटिकल। आप इसको दूसरे एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं, जैसे स्कूल में साइंस का प्रैक्टिकल होता था और थ्योरी का एग्ज़ाम होता था, दोनों होते थे। तो प्रैक्टिकल जो आप लैब में एक्टिविटीज़ करते थे that is your practical, और जो आप एग्ज़ाम पेपर में लिखते थे वो आपका था थियोरेटिकल। तो इस चीज़ को आप इससे कनेक्ट कर सकते हैं लैंग्वेज प्लानिंग के साथ कि प्रैक्टिकल जो आप करेंगे, जो आप डे टू डे लाइफ में यूज़ करेंगे, और थियोरेटिकल जो आपका रिटर्न बेस होगा वो सारा आपका इसके अंदर आएगा।
नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि ये जो लैंग्वेज प्लानिंग है इसकी मीनिंग और डेफिनेशन हमने कर लिया। अब बात आती है we can understand language planning with the help of few questions. हम लैंग्वेज प्लानिंग को और बेहतर तरीके से सीखेंगे या समझेंगे जब हम कुछ क्वेश्चंस का आंसर दे पाएँगे, और वो क्वेश्चंस कौन से हैं, और इसी को बोला जाता है प्रैक्टिकल कंसिडरेशन। प्रैक्टिकल कंसिडरेशन में कौन से चार क्वेश्चंस आ जाते हैं जिन पे हमें डील करना होता है या फिर जो लैंग्वेज प्लानर होता है उसको डील करना होता है। वो चार क्वेश्चंस हैं हमारे who, what, for whom और हाउ। जो हु है, इस ये जो कंप्लीट टर्म है इसको हम शॉर्टली डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे इसको कंप्लीट करने की। हु का मीनिंग क्या है कि जो लैंग्वेज प्लानिंग है उसको कौन कर रहा है, कौन कर रहा है, कोई गवर्नमेंट कर रही है या कोई प्राइवेट सेक्टर कर रहा है, कोई कंपनी कर रही है या फिर कोई और कर रहा है। तो इसमें बेसिकली यही आ, यही आ जाता है। जब बात आती है व्हाट, तो व्हाट क्या चेंजेस हो रहे हैं, अब कौन कर रहा है ये तो इम्पोर्टेंट है कि कोई इंसान है, कोई गवर्नमेंट है जो लैंग्वेज की प्लानिंग कर रही है। अब व्हाट आ जाता है कि क्या चेंज करना है लैंग्वेज में, चेंज क्या करना है। प्लानिंग तो तभी होगी ना जब उसमें कुछ चेंजमेंट होगा। फॉर हुम, फॉर हुम का मतलब है किसके लिए करना है, किस लेवल पे करना है। जैसे कि इसके दो लेवल्स होते हैं, शॉर्टली बोलूँ तो स्टेट लेवल और रीजनल लेवल, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। लास्ट है इसका हाउ, कि जो लैंग्वेज है जिसको प्लान किया जा रहा है वो किस तरह से प्लान किया जा रहा है, उसका स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे इसमें हम। इस वीडियो में इतना ही करेंगे जिसमें हमने मीनिंग को कंप्लीट किया है, इसकी डेफिनेशन को कंप्लीट किया है और फील्ड ऑफ लैंग्वेज प्लानिंग को कंप्लीट किया है और शॉर्ट में हमने डिस्कस किया है प्रैक्टिकल कंसिडरेशन।